हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करता हूं आप सब अच्छे होंगे। तो फ्रेंड्स, आज की वीडियो में हम आपसे डिस्कस करेंगे इस लेटेस्ट डिज़ाइन के बारे में। ये हमारे पास Front Elevation का डिज़ाइन है। Front Elevation के साथ में फ्रेंड्स हम आपको बताएंगे इसका पूरा थ्री डी प्लान के बारे में, जो कि इसके ग्राउंड फ्लोर का थ्री डी प्लान होगा, फर्स्ट फ्लोर का थ्री डी प्लान होगा। और इसमें हम दोनों थ्री डी प्लान के साथ में हम आपको बताएंगे इसका मैप के बारे में, जो कि इसके ग्राउंड फ्लोर का, फर्स्ट फ्लोर का, दोनों फ्लोर का मैप होगा। और ये फ्रेंड्स हमारा जो मैप होगा, इसी में हमारा एक कंप्लीट मेजरमेंट होगा, जिसके थ्रू हमारा जो भी मिस्त्री होगा वो साइट पे वर्क कर सकता है। तो इसी में हमारा एक कंप्लीट मेजरमेंट है। मैप के साथ में हम आपको फ्रेंड्स हम बताएंगे इसका कॉलम लेआउट के बारे में कि इसमें कहाँ कहाँ पे कितने कॉलम आने वाले हैं, कॉलम के अंदर कितना सरिया पड़ने वाला है, ये सब डिटेल भी हम आपको इसी वीडियो में देने वाले हैं। तो ये फ्रेंड्स हमारे पास जो Front Elevation का डिज़ाइन है, ये आप जो देख रहे हैं, ये हमारे पास 20 फीट बाई 30 फीट का हमारे पास ये प्लॉट है। 20 फीट की तरफ ही इसका ये मेन रोड है, बाकी इसकी जो तीन अदर साइड हैं, तीनों अदर साइड में अदर लोगों की प्रॉपर्टी है। तो इसमें फ्रेंड्स हमारे घर की जो मेन एंट्री है वो हमने यहाँ से ये मेन एंट्री दी हुई है, यहाँ से हम अपने घर के अंदर आएंगे। तो ये हमारा जो मेन गेट होगा, इसको यदि हम ओपन करते हैं तो हमारे घर की जो एंट्री करने के बाद हम जो आगे बढ़ेंगे तो हमें यहाँ पर ये पार्किंग मिलेगी। ये हमारी पार्किंग होगी, जिसमें हम अपनी कोई भी कार, स्कूटर, बाइक वगैरह यहाँ पे हम अपना पार्क करा सकते हैं। ये फ्रेंड्स हमारे पास यहाँ स्टेयरकेस का डिज़ाइन रहेगा। यहाँ से हम अपने फर्स्ट फ्लोर पे जाएंगे। ये हमारे पास स्टेयरकेस है। हमारे घर का सेकंड एंट्रेंस जो डोर है वो हमारे यहाँ से हो रहा है। यहाँ से हम अपने घर के अंदर आ रहे हैं। तो इस डोर से आगे बढ़ने पर फ्रेंड्स हमें मिलेगा यहाँ पर ये ड्राइंग रूम, जो कि आप देख रहे हैं। और इसी ड्राइंग रूम को हम अपना एक लिविंग के पर्पज़ से भी यूज करेंगे और डाइनिंग के पर्पज़ से भी यूज करेंगे। तो ये फ्रेंड्स हमारा जो ड्राइंग रूम है, इसमें आप देख रहे होंगे हमारे पास यहाँ पर एल शेप में एक सोफे का डिज़ाइन रहेगा। यहाँ पर हमारा ये 4 सीटर डाइनिंग टेबल रहेगा। इस वॉल पे आप देख रहे होंगे हमारे पास एक वॉलपेपर का डिज़ाइन रहेगा और यहाँ पर हमारी पेंटिंग रहेगी। और फ्लोर में हमने इसमें वुडन का यूज किया हुआ है, वुडन की फ्लोरिंग रहेगी। और इस वॉल पे हमारे पास इसमें टीवी कैबिनेट रहेगा। तो ये फ्रेंड्स हमारे पास एक कंप्लीट लिविंग एरिया होगा, जो कि काफ़ी अच्छा हमने इसको डिजाइन किया हुआ है। ये फ्रेंड्स हमारे पास किचन रहेगा। यहाँ पर हमारा किचन है, जो कि आप देख रहे होंगे। किचन में हमारे पास फ्रंट में एक विंडो मिलेगी, तो इसी विंडो से हमारा इस किचन का प्रॉपर वेंटिलेशन होता रहेगा और इस किचन के अंदर नेचुरल लाइट भी आती रहेगी। और फ्रेंड्स हमारा जो फ्रंट में किचन बनाने का जो पर्पस होता है, वो मेन पर्पस ये होता है कि हमारा जो हमारे घर में जो भी लेडीज़ वगैरह होती हैं, उनका मोस्टली टाइम जो स्पेंड होता है वो किचन के अंदर होता है। तो यदि वो लेडीज़ घर में रहती हैं और घर से के अंदर कोई भी आता है मेन गेट के थ्रू, तो वो इस विंडो के थ्रू बाहर से कोई भी पर्सन आ रहा है तो उसको देख सकती हैं।
तो यहाँ पर फ्रेंड्स हमारे पास एक किचन रहेगा। ये फ्रेंड्स हमारे पास एक बेडरूम का डिज़ाइन है जो कि आप देख रहे हैं, ये हमारे पास बेडरूम होगा। बेडरूम में हमारे पास यहाँ बेड का डिज़ाइन है। ये इस वॉल पे हमारा वॉलपेपर का डिज़ाइन रहेगा। और यहाँ पर फ्रेंड्स हमें मिलेगी कवर्ड जो कि आप देखेंगे काफ़ी अच्छा हमने ये बेडरूम को डिज़ाइन किया हुआ है। ये फ्रेंड्स हमारे पास यहाँ पर एक बाथरूम मिलेगा, यहाँ पर हमारा बाथरूम का डिज़ाइन है और यहाँ पर हमें एक टॉयलेट मिलेगा जो कि आप देख रहे होंगे ये हमारे पास टॉयलेट अलग होगा और बाथरूम इसमें अलग होगा, लेकिन एंट्री जो होगी टॉयलेट के अंदर वो हमारे इस बाथरूम के थ्रू ही होगी। तो ये हमारे पास टॉयलेट प्लस बाथरूम होगा जिसे फैमिली का कोई भी मेंबर यूज कर सकता है या फिर हमारा कोई भी गेस्ट वगैरह आया है तो वो भी इसको यूज कर सकता है। ये फ्रेंड्स हमें यहाँ पर एक कॉमन बेसिन मिलेगा जो कि आप देख रहे हैं। यदि हमें नॉर्मली हैंड वॉश वगैरह ना है तो हम इस बेसिन को यूज कर सकते हैं और इस बेसिन के बैक साइड में हमें एक डक्ट मिलेगी। ये जो आप देख रहे हैं ये हमें डक्ट मिलेगी, तो इसी डक्ट से हमारा इस टॉयलेट का प्रॉपर वेंटिलेशन होता रहेगा। और ये जो फ्रेंड्स हमारा बेडरूम होगा, इस बेडरूम का भी प्रॉपर वेंटिलेशन इसी डक्ट के थ्रू होता रहेगा। तो ये फ्रेंड्स हमारे पास ग्राउंड फ्लोर का थ्री प्लान है जो कि आप देख रहे होंगे। इसमें हमारे पास एक बेडरूम है, कार की पार्किंग है और हमारे पास इसमें लिविंग एरिया और किचन रहेगा। तो ये हमारे पास ग्राउंड फ्लोर है। अब हम चलते हैं इसके फर्स्ट फ्लोर पे। ये फ्रेंड्स हमारे पास फर्स्ट फ्लोर का थ्री प्लान है जो कि आप देख रहे होंगे। इसमें हम जो आएंगे ग्राउंड फ्लोर से वो हम स्टेयरकेस के थ्रू आएंगे और हम जो एग्जिट होंगे वो हम इसी लैंडिंग के थ्रू हम अपने इस लिविंग एरिया में एग्जिट होंगे। और हमें फर्स्ट फ्लोर पे भी जो हमारा हॉल होगा उस हॉल में हमें यहाँ पर ये एक लिविंग एरिया मिलेगा जो कि काफ़ी बड़े साइज़ का होगा। तो इसमें हमारे पास यहाँ पर हमने सोफ़ा की सिटिंग दी हुई है। यदि आप इस वाले एरिया को किसी अदर पर्पज़ से यूज करना चाहें तो वो भी आप कर सकते हैं। ये आपके पास यहाँ पर दोनों ऑप्शन रहेंगे। फ्रंट में फ्रेंड्स हमें यहाँ पर एक मंदिर मिलेगा जो कि आप देख रहे हैं, यहाँ पर हमारे मंदिर का डिज़ाइन रहेगा जो कि काफ़ी अच्छा हमने इसको डिज़ाइन किया हुआ है। ये फ्रेंड्स हमें यहाँ पर ये दो बेडरूम मिलेंगे। ये हमारे पास वो बेडरूम होगा जो कि आप देख रहे हैं काफ़ी अच्छा ये भी हमने डिज़ाइन किया हुआ है। और एक बेडरूम हमें इसके बैक साइड में मिलेगा, तो ये भी हमने काफ़ी अच्छा हमने इसको डिज़ाइन किया हुआ है। इस बेडरूम में भी हमारा एक कवर्ड का डिज़ाइन है, टीवी यूनिट का डिज़ाइन है। इस वॉल पे हमारा एक वॉलपेपर का डिज़ाइन रहेगा और ये जो हमारी वॉल होगी इस पर भी हमारे पास एक वॉलपेपर का डिज़ाइन रहेगा। इसी टाइप से ये हमें एक बेडरूम मिलेगा जो कि ये भी हमने काफ़ी अच्छा डिज़ाइन किया हुआ है। इसमें भी आप देख रहे होंगे ये जो हमारी वॉल है इस पर भी हमारा एक वॉलपेपर का डिज़ाइन रहेगा। और ये जो हमारी वॉल होगी इस वॉल पे हमारा एक पेंट फिनिश होगा और यहाँ पर हमारा टीवी कैबिनेट का हमारा डिज़ाइन रहेगा। तो हमें फर्स्ट फ्लोर पे जो मिलेंगे हमें दो बेडरूम मिलेंगे जो कि ये आप अच्छे से समझ गए होंगे। हमें बैक साइड में as it is toilet plus bathroom मिलेंगे। ये हमारे पास टॉयलेट होगा और यहाँ पर हमें बाथरूम मिलेगा और यहाँ पर हमें एक कॉमन बेसिन मिलेगा और ये हमारे पास एक डक्ट मिलेगी जो कि आप देख रहे हैं ये हमारे पास डक्ट होगी। तो ये हमारे पास फर्स्ट फ्लोर का थ्री प्लान है जो कि आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। और ये हमारे पास फाइनली Front Elevation का डिज़ाइन है जो कि एक बहुत ही अच्छा डिज़ाइन है, एक लेटेस्ट डिज़ाइन है, बहुत ही प्यारा हमारा डिज़ाइन है। और इसमें आप देख रहे होंगे हमारी जो फिनिशिंग है बहुत ही हमने इकोनॉमिकल इसको रखा हुआ है। ये आप जो देख रहे हैं यहाँ पर हमारी ग्रूविंग है जो कि हमारे पास इसमें नाइन इंच के डिस्टेंस पे हमने इसमें ग्रूविंग दी हुई है। बाकी आप वाइट टेक्सचर दो देख रहे हैं ये हमारे पास पूरा ही पेंट फिनिश है। और ये हमने इसमें जो लाइनिंग जो आप देख रहे हैं ये हमारा इसमें टाइल का यूज किया हुआ है। ये हमारा बीच में हमारा एक इसमें जाली का डिज़ाइन रहेगा। तो ये हमारे पास Front Elevation का डिज़ाइन है जो कि बीस बाई तीस में बहुत ही प्यारा हमारा डिज़ाइन है। तो अब फ्रेंड्स हम चलते हैं इसके मैप की तरफ।
ये फ्रेंड्स हमारे पास मैप रहेगा जो कि आप देख रहे होंगे, हमारे पास ये 20 फीट बाई 30 फीट का हमारे पास प्लॉट है। हमारे घर की जो मेन एंट्री हो रही है वो हमने इस डोर से इसमें मेन एंट्री दी हुई है। यहाँ से हम अपने घर के अंदर आएंगे और ये हमें अंदर आने पर हमें यहाँ पार्किंग मिल रही है जो कि हमारे पास ये nine feet by thirteen feet six inch की हमारे पास ये पार्किंग होगी। ये हमारे पास स्टेयरकेस का डिज़ाइन है जो कि मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूँ। ये सब कुछ मैं आपको 3D प्लान में ऑलरेडी बता चुका हूँ। लेकिन ये जो हमारे पास फ्रेंड्स जो मैप होता है इसी में हमारे पास एक मेजरमेंट होता है, तो इसी मेजरमेंट को लेके मैं आपको 3D प्लान बता रहा हूँ और इसी के थ्रू हमारा जो मिस्त्री होता है वो साइट पर वर्क कर सकता है। तो यहाँ पर फ्रेंड्स हमारे पास कार की पार्किंग है। ये हमारे पास स्टेयरकेस का डिज़ाइन है जो कि ये हमारे पास जो स्टेयरकेस है ये हमारे पास six feet by ten feet का हमारे पास स्टेयरकेस होगा। हमारे घर का जो सेकंड एंट्रेंस डोर है वो हमारे यहाँ से होगा। यहाँ से हम अपने घर के अंदर आएंगे तो हमें यहाँ पर ड्राइंग रूम मिला जो कि हमारे पास ten feet by thirteen feet का हमारा एक ड्राइंग रूम होगा। इसको फ्रेंड्स हम अपना एक बैठक भी बोल सकते हैं। ये फ्रेंड्स हमें किचन का डिज़ाइन मिलेगा जो कि nine feet by seven feet three inch का हमारे पास एक किचन होगा। और यहाँ पर हमें बाथरूम मिलेगा जो कि five feet six inch by four feet का हमारे पास एक बाथरूम होगा। और ये हमें यहाँ पर एक टॉयलेट मिलेगा जो कि five feet six inch by four feet का हमारे पास एक टॉयलेट होगा। ये फ्रेंड्स हमें बेडरूम मिलेगा जो कि ten feet by ten feet का हमारे बेडरूम होगा, जिसमें हमारे पास यहाँ कवर्ड का डिजाइन है। ये हमारे पास टीवी यूनिट रहेगा और यहाँ पर मिलेगा हमें कॉमन बेसिन और ये मिलेगी फ्रेंड्स हमें बैक साइड में डक्ट जो कि हमारे पास है three feet by two feet six inch की हमारी डक्ट रहेगी, जिससे हमारा इस टॉयलेट का और बेडरूम का दोनों का प्रॉपर वेंटिलेशन होता रहेगा। अब हम चलते हैं इसके फर्स्ट फ्लोर पे। तो फर्स्ट फ्लोर पे हमें यहाँ पर सबसे पहले होम टेम्पल मिलेगा जो कि आपको मैं ऑलरेडी बता चुका हूँ। और ये फ्रेंड्स हमें मिलेगा लिविंग एरिया जो कि sixteen feet three inch by nine feet का हमारे पास लिविंग एरिया होगा। यहाँ पर हमें बेडरूम मिलेगा जो कि ten feet by thirteen feet का हमारे बेडरूम है। और ये हमें बैक साइड में एक बेडरूम मिलेगा जो कि ten feet by ten feet का हमारा बेडरूम होगा। यहाँ पर हमें बाथरूम मिलेगा जो कि five feet six inch by four feet का हमारा बाथरूम होगा। और ये हमें टॉयलेट मिलेगा जो कि हमारे पास है five feet six inch by four feet का हमारा टॉयलेट होगा। और ये हमें एज इट इज डक्ट मिलेगी जो कि हमारे पास है three feet by two feet six inch की हमारी ये डक्ट रहेगी। तो ये फ्रेंड्स हमारा मैप रहेगा जो कि आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। और ये हमारे पास रहेगा कॉलम मैप। तो ये आप जो देख रहे हैं कॉलम, इसमें हमने जो मार्किंग की हुई है इसमें हमारे पास टोटल जो कॉलम है वो हमारे पास बारह कॉलम है। बारह कॉलम हमने इसमें डिजाइन किए हुए हैं। प्रत्येक कॉलम का जो हमने साइज डिफाइन किया हुआ है फ्रेंड्स वो हमारे पास ये nine inch by nine inch का हमारा एक कॉलम है। और प्रत्येक कॉलम में हमारी जो वार्स पड़ी हुई हैं, जो सरिया पड़ी हुई हैं, वो हमारे फोर वार्स हैं जो कि हमारे पास है सिक्सटीन एम डाया की हमारे फोर वार्स होंगी। मीन्स कि हमारे प्रत्येक कॉलम के अंदर चार सरिया होंगी जो कि हमारे पास इसमें सोलह एम एम डाया की होंगी। और इसमें हमारे पास टोटल बारह कॉलम होंगे। तो ये हमारे पास कॉलम का मैप है और ये हमारे पास मैप का डिज़ाइन है जो कि हमारे पास एक लेआउट मैप है। और ये हमारे पास फाइनली Front Elevation का डिज़ाइन है। और ये हमारे पास जो डिज़ाइन है एक लेटेस्ट एक बढ़िया डिज़ाइन है। तो फ्रेंड्स आपको ये हमारा डिज़ाइन कैसा लगा नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताना। तो फिलहाल की वीडियो में इतना ही। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। मुझे उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आया होगा। यदि आपने वीडियो लाइक और शेयर नहीं किया है तो प्लीज़ लाइक भी कर दीजिए, शेयर भी कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट प्लानिंग के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।